गनेश चेतुर्थी की कथा गनेश चेतुर्थी भगवान श्री गनेश के जन्तिती से जुड़ी हुई एक कथा अत्यन्त लोग प्रिय है कहा जाता है कि एक बर माता पार्वती इस्तनान करने जा रही थी उस दरोन उन्होंने अपने शरीर पर लगे लेप अथवा मैल के जरी एक काया बनाई और उसमें ब्रान डाल दिये ताकि उनके द्वारा बनाया गया बालक द्वार पर पहरेदारी कर सके यही बालक भगवान शरी गणेश थे जिने माता पार्वती ने अपने शरीर की लेप से निर्मत किया था माता पार्वती ने गणेश जी को आग्या दी कि वह द्वार पर ही रूप कर पहरेदारी करें और किसी को भी अंदर आने की अनुमती ना दें इतना कहकर माता पारवती अंदर स्नान करने चली गई और भगवान श्री गणेश द्वार पर पहरेदारी करने लगे। कुछ समय बाद भगवान शंकर आये और द्वार से अंदर प्रवेश करने लगे। इस पर माता की आग्या का पालन करते हुए भगवान श्री गणेश न गणेश जी की सीख सुनकर जब माता पार्वती बहार निकलती है तो गणेश जी का कटा सिर देख कर रोने भी लगती है और शंकर भगवान को बताती है कि ये उनके द्वारा बनाया गया उनका पुत्र था माता पार्वती भगवान शिव से गणेश जी को जीवित करने का आगरे करती है ता भगवान शंकर अपने सेवकों को आगया देते हैं कि वे लोग धर्ती पर जाएं और जिस बच्चे की माँ अपने बच्चे की तरफ पीट करके सो रही हो उसका सर काट कर लाएं जब भगव दोस्तों इसके बारे में जानते थे हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूलें एक बार फिर मिलेंगे नहीं कहानी के साथ तब तक के लिए राधे राधे